ये Adventist World Radio की हिंदी सेवा है जीवन धारा कारेक्रम जीवन धारा सुनने वालों को प्यार भरा नमस्कार Adventist World Radio की हिंदी सेवा की ओर से हम आपका स्वागत करते हैं आईए आपको इस 30 मिनिट में प्रसारित होने वाले कारेक्रमों की जानकारी दे दे आज बच्चे कहानी सुनेंगे, कहानी के बाद एक गीत और फिर कारेक्रम के अंत में पवित्र शास्त्र यानि बाइबल से परमेश्वर का वचन होगा तो शुताओ आईए बच्चों की कहानी सुनने से पहले इस गीत को सुनते हैं पवित्र आत्मा आभिजा तेरा सामा मुझे को दे तेरी शक्ति मुझे को दे तेरी शक्ति मुझे को दे जैसे अलीशा को दे तूने अभिशे किया वैसे ही मुझे को भी तू अभिशे कर दे जैसे अलीशा को तूने अभिशे किया वैसे ही मुझे को भी तून अभिशे कर दे तेरा सामा मुझे को दे पवित्र आत्मा आभि जा तेरा सामा मुझे को दे बच्चो आप सबों को आशांटी का प्यार भरा नमस्कार आज मैं आपके सामने एक और नई कहानी के साथ उपस्तित हूं बच्चो आज हम तारों के बारे में सीखेंगे बच्चो पवित्र बाइबिल ज्यान का भंडार है क्यूंकि इसे परमेश्वर की प्रेणा से लिया गया है जैसा की तुम लोग जानते हो भजन सहिता तेतिस अध्याई छटे पद में लिखा है अकाश मंडल यहवा के वचन से और उसके सारे गण उसके मूँ की श्वांस से बने है सचमुच में परमेश्वर ने अपना वैभाव अकाश में दिखाया है भजन सहिता तेतिस अध्याई छटवे पद देखने में कितना छोटा लगता है परन्तु इसमें कितनी महानता चमतकार भरा हुआ है हम अपनी नंगी आँखों से लगबख तीन हजार तारे अकाश में टिम्टिमाते वे देख सकते हैं जिने हमारे परमेश्वर ने अपने मूँ की सांस से बनाया है पैट्रियाक्स एंड प्रॉफिक नामक पुस्तक में प्रिस्ट 63 में इसपस्ट किया है कि प्रभु येश्व तारों की सेर करते हैं और अपने विशाल और विस्तरित ग्रहे के रहने वालों की आवशक्ताओं की पूर्ती करते हैं परमेश्वन ने दिन पर प्रभुता करने के लिए सूर्य के बनाया और रात पर प्रभुता करने के लिए चंद्रमा और तारागणों को बनाया परमेश्वन की महिमा का हम अनुमान भी नहीं कर सकते तुम लोग यदि बड़े बड़े शहरों में रहते हो तो परमेशर की इस महिमा का पूरा आनन नहीं ले सकते क्यूंकि शहरों की तेज बस्तियां हमें अकाश की और निहारने में साहिक नहीं होती फिर शहर का प्रदूशन वातवरन को इतना धुमिल कर देता है और हम तारे भी इस पस्त नहीं देख सकते है चाननी रात क्या होती है उसका आनन तो किसी ऐसे गाउं में जाकर ही लगता है जहां बिजली की रोशनी नहीं है परमेशर ने रात पर शासन करने के लिए चान्द और तारागणों को बनाया है हम तभी समझ सकते हैं गाउं वाले तारों को देख कर रात में समय और दिशा का ग्यान करते हैं परमेशर ने हमारे लिए कितने आश्यर जनक तरीके से वेवस्था की है और फिर इतने सारे तारागरण हैं उनकी गती और दिशा का निर्धारन भी स्वेम परमेश्वर करता है वरना वे आपस में टक्रा कर एक भेंकर आसमानी दुरगटना को जनम देंगे परन्तु ऐसा नहीं होता हाँ, हमारी प्रिट्री पर आए दिन कितनी भेंकर दुरगटनाएं होती है बच्चो यदि हम किसी बड़ी प्रियोकशाला में बैटकर बड़ी बड़ी दूरबिनों से इन तारों को देखें तो पता चलेगा कि ये तारे हमें बहुत कुछ पताना चाहते हैं दाउद, अयूब, इब्राहिम, यशाया और आमोस आकाश के तारों को निहारा करते थे और उनसे बहुत कुछ सीखा करते थे अमोस अपनी पुस्तक के पांचवे अध्याय और आठवे पद में कहता है कि परमेश्वर ने सत्तर रिष्यों को बनाया और मृग शिया नामक तारे बनाने वाले हैं जिसे और आयन कहते हैं दावत अपनी पुस्तक भजन सहीता 147 अध्याय के चोथे पद में कहता है कि परमेश्वर सभी तारों की संख्या और उनके नाम भी जानता है लगबग 10,000 तारे जो अधिक चम्कीले हैं हमारी पृत्वी से देखे जा सकते हैं और आधुनिक शक्तिशाली कैमरों से 30 करोड तारों के चित्र लिए जा सकते हैं कोई भी तारों की ना तो संख्या जानता है ना उनके नाम सिर्फ परमेश्वर ही जिसने उन्हें अपने मूँ की सांस से बनाया है भजन सहिता उन्नीस पहला पत तो तुम अच्छी तरह जानते हो अकाश इश्वर की महिमा का वर्णन करता है और अकाश मंडल उसकी हस्त कला को प्रगट करता है सच्मुच में जब हम अकाश की और निहारते हैं असंग के जगमगाते तारों को देखते हैं हम परमेश्वर की महिमा को सोचने पर विवश हो जाते हैं विश्वास होने लगता है कि इनका बनाने वाला अवश्य परमेश्वर के सिवाए और कोई नहीं है यशाया चालिस अध्याए चब्विस्वे पद में इसी महिमा को देख कर खहे उठता है अपनी आखे उपर उठा कर देखो किसने इनको सिर्जा वे इन गणों को गिन गिन कर निकालता है उन सब को नाम लेकर बुलाता है अयू की पुस्तका 38 अध्याए 31 पद पढ़ो उसमें तुम्हें ठीर से तारों के बारे में ग्यान होगा जैसे ओरायन पिलियेट्स जो खुबसूरत तारों का गुच्छा है जो टारस नामक तारों के गुच्छे के पास है ओरायन हम जो प्रभु के आगमन की प्रतिक्षा कर रहे हैं बहुत मैत्पून हैं क्यूंकि श्रीमति वाइट को जो प्रभु ने दर्शन दिया था उसके अनुसार पवित नगर इसी ओरायन से उतरेगा बच्चो यदि तु मुरायन को आकाश में नहीं खो सकते हो तो किसी जानकार से पुछना ये अक्टूबर के महिने में पूर की और उपर देर शाम तक देखा जा सकता है इसकी पहचान है जैसे कोई शिकारी अपने कंदे पर तलवार लटकाई हुए है अयूब की पुस्तक के 38 अध्याए 32 बत को पढ़ो यहां सभी राशियों का संधर दिया गया है मती की पुस्तक 24 अध्याए भी तारों के अध्यान के लिए बहुत महत्पून है उत्पत्ती की कहानी हमें बताती है कि इन तारों का एक खास काम है वह है चिन बताना प्रभू के जनम के विशे में जो बुद्धिमान लोगों को एक तारे ने मारदर्शन दिया था उसे पूर्ण दिशा से एरुशिलम तक पहुचाया प्रभू ने अपने आने की बहुश्वानी करते समय तारों के चिन को बताया है जो मती के 24 अध्याए 29 पद में लिखा है उन दिनों के कलेश के बाद तुरंत सूर्य अंध्यारा हो जाएगा और चांद का प्रकाश जाता रहेगा और तारे अकाश से गिर पड़ेंगे और अकाश की शक्तिया ही लाई जाएंगी बच्चो आज हमने पवित्र बाइबिल से तारों के विश्व में बहुत कुछ सीखा अब जब कभी तुम लोग अपनी च्छत पर या विस्त्रों पर लेटे अकाश की और निहारों तुमद भूलो इनका बनाने वाला भी हमारा ही स्रिस्टी करता परमेश्वर है ये तारे हमें परमेश्वर के बार में बहुत कुछ बताते हैं इन तारों का ध्यन का शौक पैदा करो इन्हें जानने के लिए अपनी स्कूल की लैबरेरी से पुस्तके लाकर पढ़ो या अपरे शिष्षक जिने तारा मंडलों का अच्छा ग्यान है उनकी साहता लो याद रखो इनका बनाने वाला हमारा परमेश्वर है कितनी महान रचना है उसकी ताउद, अब्राहाम, यहशाया, अयूब, आमोस के समान तुम भी तारों का अध्यन करने वाले बनो आप Adventist World Radio का जीवन धरा कारेकरम सुन रहे है यदि आप इशू के जीवन और उनके शिक्षाओं या फिर स्वास्थ विशय पर पत्राचार द्वारा अध्यन करना चाहते हो तो हमें इस पते पर लिखे शोताओ इससे पहले के हम परमेश्वर का वचन सुने आईए ये गीत सुनते हैं प्यारा इशू का पैगाम हम सुनाने आए हैं तेता नजाद गुनाओं से और हम बताने आए हैं हालेलुए, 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 ह लंगडों को जिसने चंगा किया आलेलुया, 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 आलेलुया क्रुस परेशु मारा गया तीसरे दिन जी उठा क्रुस परेशु मारा गया तीसरे दिन जी उठा आज भी एशु सिन्दा है और हम बताने आए है तेता नजात गुनाओं से और हम बताने आए है अल्लुया अललुया क्रुस बादलों पर इश्व आएगा हम सब को संग ले जाएगा बादलों पर इश्व आएगा हम सब को संग ले जाएगा आज भी इश्व जिन्दा है और हम बताने आए है पेता नजाद कुनाओं से और हम बताने आए है हालेलूया, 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 प्यारा इश्व का पेगाम हम सुनाने आए है प्रिय रेडियो मित्रो प्रवीशु मसी के मधुर नाम में आपको भाय मौरिस मादो का नमस्कार मित्रो परमेश सर हमारा सरन स्थान है सरन स्थान वो जगा है जहां पर भाग कर एक व्यक्ति विपत्तियों से जोखिम से दुख और समय स्था से बस सकता है मनुस का जीवन दुखो कस्टो और जोखिमों से भरा है उसे एक सरन स्थान की ओ सकता है जहां वो सुरक्षित रह सके सांती महसूस कर सके आज मनुस को किसका डर नहीं है जंगली पसों से तो ही प्रंतु आज एक मनुस दूसरे मनुस से खत्रा महसूस करता है फिर हम जोखिम के समय किसकी पास जाएंगे बाइविल में ऐसे सरन स्थान का चित्रन है जहां लोग सरन लेकर बस सकते है परमेशर ने इसराइलियों के लिए मुसा को और बाद में यहुश्य को यह प्रबंद करने को कहा कि देश में सरन स्थान ठहराए जाए जो कोई भूल से बिना जाने किसी को माल डाले पूर्ण में से किसी सरन नगर में भाग जाए इसलिए नगर खून का परटा लेने वाले से बचने के लिए तुम्हारे सरन स्थान ठहरे वहाँ पर फाटक पर से वो पुर्णियों को अपना बकदमा कह सुनाए और वे उसको अपने नगर में अपने पास टिका ले और उसे कोई स्थान दे जिसमें वो उनके साथ रहे यदि खून का परटा लेने वाला उसका पीछा करे तो वे जानकर कि उसने अपने पुर्णियों को बिना जाने पहले उससे बिना बैर रखे मारा उस खूनी को उसके हाथ में ना दे परमेशर हमारा सरन स्थान है सोई परमेशर हमारा सरन स्थान ठहरता है सरन नगर के विवस्था के लिए परमेशर ने मूसा को आग्या दिती परन्तु मूसा ने अपनी मिट्टिव से पहले दिये आसिरवाद में इस्राइलियों को कहा अनादी परमेशर तेरा सरन स्थान है विवस्ता विवरन 33 उसका 27 पत दाउद ने भी अपने भवन में कई बार यही कहा कुछ वचनों पर ध्यान करे भजन सहिता में लिखा है परमेशर हमारा सरन स्थान और बल है भजन सहिता बारा दो में लिखा है वो मेरा गड़ है हे हुआ मैं तेरा सरना गत हूँ हे इस वर मेरी रक्षा करे क्योंकि मैं तेरा सरना गत हूँ भजन सहीता सोला उसका एक पद दाउद अपने सत्रियों से बचने के बाद यही गीत गाता था यहुआ मेरी चटान और मेरा गड़ और मेरा छुडाने वाला है मेरा इस्वर मेरी चटान है जिसका मैं सरनगत हूँ आगे दाउद कहता है क्या ही धन है वो पुरुष जो उसकी सरन लेता है पजन सहीता 34 उसका आठ पद मित्रो दुख विपत्ती संकट रोग ये मिर्ट्व के समय हमारा सरन स्थान परमेसर ही है वही सबसे निकट रहने वाला सहायक है इसलिए हम उसे पुकारे संकट के समय में आप किसका आसरे खोस दें परमेसर ने अपने पुत्र को इस जगत में भेजा कि लोग उसके द्वारा उड़दार पाएं प्रमेसर सारे जगत के लिए सरन स्थान है जो कोई भी उस पर विस्वास करेगा वो नास नहीं होगा उसने कहा हे सब परिश्रम करने वालो और बोज से दवे लोगो मेरे पास आओ मैं तिम्हे विस्वाम दूँगा प्रभी उसी के पास आकर जितने लोगों ने चंगाई पाई कोडी सुध हुए अंधे देखने लगे दुस आत्मा से गसित छुटकारा पाए सेतान के सताय हुए लोग प्रभी उसु के द्वारा चंगे हुए प्रभी उसु लोगों उपर तरस खाकर उन्हें चंगा किया और सांती दी वही मनुस के लिए सरन स्थान ठहरा है जो अपना केवल सारिक चंगाई प्रंतु अनन्द जीवन देता है प्रभी उसु न कहा जीवन की रोटी मैं हूँ जो कोई मेरे पास आएगा कभी भूका ना होगा जो मुझ पर विश्वास करेगा कभी प्यासा ना होगा यहना 6 उसका 35 पत प्रभी सु पापियों को बचाने आया एक पापी प्रभी सु के पास आकर बस सकता है हम सब विश्वासियों की यही गवाई है कि जब हमने प्रभी सु को पुकारा उसने हमारे पापों को च्छमा कर हमें अनंत जीवन दिया है प्रभी सु सारे जगत के लिए सरन स्थान है प्रभी सु ने अपनी इस जगत में आने के उद्देस को प्रगट किया प्रभूप का आत्मा मुझ पर है उसने कंगालों को सु समचार सुनाने के लिए मेरा भी सेख किया है और मुझे इसलिए भेजा है कि बंधों को सु समचार का अंधों को दिस्टी पाने का सु समचार परचार करूँ कुछले हिवों को छुडाओं कई प्रकार के बंधनों में पड़े लोगों को कुछले एवं सताय लोगों को छुटकारा देकर उसने उन्हें सांती दी प्रवीशु ऐसे बंधन में पड़े लोगों को लिए सरनगत है आज प्रवीशु मसी की कलीशिया को सरन स्थान बनाया है जहां पर लोग आकर वचन की संगती प्राप करते हैं जीवन पाते हैं चंगाय और कई आशिसे प्राप करते हैं प्रवु ने कलीशिया को या आशिस दी है कि हम कलीशिया के लोग दूसरे के लिए सरन स्थान बने जहां लोगों को सांती मिले इसमें हम कहां पर हैं कि हमारे जीवन परिवार या कलीशियाओं से लोगों को सरन या आशिरे मिल रहा है हमारे चारों और लोग भूखे प्यासे उगाड़े हैं जिनकी चिंता कलीशिया को करनी है क्योंकि परमेश्वर उनका भी सुष्टी करता है प्रन्तु क्या कलीशाएं ऐसे नों की चिंता करती है कुछ विश्वासी और कलीशाएं इस परकार से लोगों की चिंता करती है जो सराहनी है प्रन्तु बहुत से धनी विश्वासी धनी कलीसियाएं अपने आस पड़ोस के कमजोर, लचार और गरीबों के लिए कोई चिंता नहीं करती कलीसिया का निर्मान ही इसी उद्देश के साथ किया गया है इसलिए हमें अपने उद्देश के प्रती जागरुक होने क्या हो सकता है आईए हम बहुतों के लिए सरस्थान बने और कलीसियाई उद्देश को पूरा करे आज समाज में कई लोग सताई जाते हैं उनका अपना नागरिक हग भी उन्हें नहीं मिलता गरीबी और आसिक्षा के कारण अपने हक के लिए भी आवाज उठाने की हिम्मत नहीं कर पाते मेरे दोस्तों बाइबल कहती है परमेशर हमारा सरन स्थान है आज मनुस अपनी भाग दोड़ की जिंदगी में परमेशर को भूल गया है लेकिन परमेशर уж सब को बकारता है मेरे पास आओ मैं तुम्हें विस्राम दूगा क्या आप प्रवीशु मसी के पास आना चाहते हैं विस्राम पाना चाहते हैं परमेशर आपकी रक्षा करेगा आए हम प्रात्थना करे द्यालू जीवित प्रमेश्व पिदा तु हमारा सरन स्थान है प्रहू तु हमारा बल है गड़ है हम तेरे पास आते हैं प्रहू हमारी रक्षा कर क्योंकि हम जानते हैं खुदावन तेरे पंखों के नीचे हम सुरक्चित है हम सुन्ने वारे सुताओं के लिए प्रातना करते हैं कि तुने हरे एक बंदन से छुड़ा अगर वो कुछले हुए खुदाओं सताए हुए हैं तुने चुटकारा दे उन्हें सांती दे हम उनके जीवन को तेरे सामत साली हाथ में सौपते हैं और इस प्रातना को प्रवीश मसी के नाम से मांगते हैं आमीन मित्रौप हमें इस नंबर पर कभी भी किसी भी समय फोन कर सकते हैं बात कर सकते हैं प्रातना करवा सकते हैं मेरा नंबर है 96892317172 96892317172 मेरी मेल आइडिय है morisawr.gmail.com morisawr.gmail.com मित्रोप अगर आब हमें आउन लाइन में सुनना चाहते हैं तो हमारा पता है AWR Hindi Asia AWR Hindi Asia इस कारेकरम को सुनने के लिए आपका धन्दवाद परमेश सर आपको आसिस दे उम्मीद करते हैं आपको आज का कारेकरम पसंद आया होगा आपको कारेकरम कैसा लगा? अवश्य लिखे, हमें आपके पत्रों का इंतजार रहेगा हमारा पता है शोताओ अब हमारा समय यहीं पर समाप्त होता है इसी समय इसे मेटर बैन पर आपसे फिर भेंट होगी तब तक के लिए हमें आग्या दीजिए प्रभू आपको आशिश लेए अवश्य लेए